प्रतिक के लिए यह रिष्टा क्या कहलाता है क्लते हैं में जल्धी होने वाला है खोब सारा ड्रामा क्योंकि कार्थिक के सामने आने वाला है वैतिका का सारा सच प्रकी कार्धिक की ङहां ग talentedि येनों सबी देख रहे होंगे कि कैसे वेदिका कर रही है कार्तिक के करीब जाने की कोशिश लेकिन कार्तिक तो करते हैं सिर्फ नायरा से प्यार और इसी प्यार को खत्म करने के लिए वेदिका ने किया है प्लैन अपना हनीमून जी हाँ वेदिका जाना चाहती है कार्तिक के स खेल रहा होगा लोडो तभी कमरे में आएगी वेदिका और वेदिका को देखकर कार्तिक पढ़ जाएगा उल्चन में और करेगा सवाल उससे कि उसे ऐसा क्यों लगता है कि कायलव के यहां आने से वो खुश नहीं है अब भई वेदिका कार्तिक के पास ना नायरा को चाहती ह और ना ही नायरा की किसी भी निशानी को तो अब एक तरफ यह सब चल रहा होगा तो दूसरी और आप देखेंगे कि दादी जा रही होगी कार्तिक वेदिका के साथ एरपोर्ट पर उन्हें छोड़ने के लिए लेकिन तभी दादी बीच रास्ते में रगवा देगी गारी और कहेगी कि वो दोनों घूमने के लिए जा रही हैं लेकिन उन्होंने दोनों का चेक अप तो कराया ही नहीं अब दादी यहां वेदिका से कहेंगी कि वो चाहती है कि वेदिका अपना चेक अप करा ले वही वेदिका तो करने वाली है बार बार चेक अप के लिए मना क्यो वेदिका ने अपनी किटनी दी भी है या फिर नहीं तो बस अब दादी कराने वाली है वेदिका का चेक अब जिसके बाद अब कार्थिक को भी उसका सारा सच पता चल जाएगा और कार्थिक काफी गुष्य में होगा, चीजों को उठा उठा कर तोड रहा होगा तो वहीं मकर सक्रान्ति के खास मोखे पर आप देखने वाली हैं कि नायरा और कार्थिक यहां पर एक हो जाएंगे जब वेदिका का सच जान कर कार्थिक अपना आपक हो देगा तब नायरा आकर संभाल लेगी अपने कार्थिक को और यहां दोनों के बीच एक emotional सा moment आप सब ही देखने वाले हैं तो अब दोनों ही वेदिका की सच्चाई जान कर मिलकर सिखाने वाले हैं उसे सबक अब भई क्या करेंगे कार्तिक नायरा कैसे कराएंगे वेदिका को उसकी गलती का ये एहसास ये सब आपको आने वाले ट्रैक में ही देखने को मिलेगा तो बल्कुल भी मिस ना करें सिर्फ और सिर्फ स्टार प्लस पर ये रिष्टा क्या कहलाता है